आप चाहते हैं अपने अनचाहे बालों को हमेशा के लिए हटाना और बहुत ही आसान तरीके से, वो भी घर में पड़े इंग्रेडिएंट से, तो ये वीडियो आपके लिए ही है। लाइव प्रूफ आपने देख ही लिया है, आपके अनचाहे बाल जहाँ भी आपको परेशान कर रहे हों आप उनको निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में। एक प्याज को मैं छील लूँगी और फिर करूँगी उसको कद्दूकस और उसका जूस निकालूँगी। उसमें मुझे ऐड करना है मीठा सोडा, यानी कि खाने वाला सोडा, यानी कि बेकिंग सोडा। इसको आप किसी भी नाम से बुलाते हैं, लेकिन हमें वही चाहिए। दो चम्मच मैं इसमें ऐड कर लूँगी और अच्छे से करूँगी मिक्स। उसके बाद मुझे ऐड करना है जो हम सबके घर में होता है, सिर्फ दस रुपये में मिलता है, Colgate. Colgate हमें इसमें वाइट वाला ही चाहिए। हम इसे मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हमें जहाँ से भी बाल हटाने हैं हम इसको लगा देंगे 20 मिनट के लिए। अभी मैं अपने हाथ पर आपको लगा कर दिखाऊंगी। 20 मिनट तक मैं इसको लगा दूंगी और फिर आपको दिखाऊंगी कि इससे कितने अच्छे से बाल निकल जाते हैं। ये मैंने अपने हाथ पर लगा दिया है। अब एक नैपकिन पेपर की मदद से मैं अपने हाथ का ये 20 मिनट के बाद साफ़ कर लूँगी और फिर आप देखेंगे कि मेरे हाथ के जो एक्स्ट्रा बाल हैं वो सारे निकल गए हैं।
इस रेमेडी को मिले हैं तीन लाख व्यूज़ पाँच महीने में। अगर आपको पता ना हो तो मैं बता दूं कि मैं आपके साथ रेमेडी नहीं, रेमेडी का रिज़ल्ट शेयर करती हूं। आज मैं करूंगी इसी रेमेडी का रिव्यू और आपको बताऊंगी क्या सच में इस रेमेडी से इसी तरह बाल निकल जाते हैं या इसकी सच्चाई कुछ और है।
तो शुरू करते हैं। एक प्याज मैंने भी सेम वैसे ही छील ली है और अब इसको कद्दूकस कर लूँगी और इसका जूस मैं निकाल लूँगी। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए मुझे फास्ट फॉरवर्ड करके ये वीडियो अपलोड करनी पड़ती है, क्योंकि भाई छोटे यूट्यूबर हैं, हमारी 10 मिनट की वीडियो तो कोई देखने वाला है नहीं। अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी मीठा सोडा और सोडा मिक्स करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी पेस्ट। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ Colgate और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप घड़ी में देख सकते हैं इस वक्त बारह बज के बीस मिनट हो रहे हैं जब मैं सारी तैयारी कर रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब किया हुआ है तो बहुत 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 धन्यवाद, और अगर नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर कर देना, क्योंकि मैं रेमेडी नहीं रेमेडी के रिव्यू देती हूँ आपको। आपको कहीं भी इस तरह की वीडियो नहीं मिलेगी, तो ये मेरे लिए ही नहीं आपके लिए भी घाटे का सौदा नहीं होगा। अब आप देख सकते हैं मैं कोशिश पूरी कर रही हूँ कि दिखा सकूँ कि मेरे हाथ पर बाल हैं। अब मैं अपने हाथ पर इसको अच्छे से लगा लूँगी। मैं आपको क्लियर कर दूँ कि मैंने अपने हाथ को पानी से पहले धो लिया था और इसको अच्छे से लगाने के बाद मैं 20 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। आप देख सकते हैं बाल आपको अभी दिखाई दे रहे होंगे। मैं every Friday and Tuesday video upload करती हूँ, तो प्लीज़ नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर ऑन कीजिएगा।
तो हाथ पर मैंने अच्छे से लगा लिया है और अब मैं इसको 20 मिनट के लिए छोड़ दूँगी, फिर मैं आपको बताऊँगी कि मुझे इससे कैसा रिज़ल्ट मिला। 20 मिनट हो गए हैं, 20 मिनट से भी ज़्यादा ही हो गए हैं। अब मैं इसको अपने हाथ से छुड़ाऊंगी। ये सूख गया है पूरा, तो थोड़ा सा मुझे इस पर पानी लगाना पड़ेगा। नैपकिन को मैंने अभी अगर ऐसे ही साफ़ कर रही हूँ तो ये नहीं निकल रहा है, तो हल्का सा मैं नैपकिन पानी में भिगो लूँगी और उसके बाद मैं इसको साफ़ कर दूँगी। जब मैंने इसको लगाया था तो मेरे हाथ में थोड़ा सा ऐसे, क्योंकि Colgate है इसमें, हम जब जल जाता है तब भी हम मोस्टली घरों में Colgate लगाते हैं तो उससे थोड़ा ठंडा मिलता है, तो उससे थोड़ा ठंडा मेरा हाथ लग रहा था। अभी मैंने इसको निकाल लिया है, लेकिन मेरे हाथ से बाल बिल्कुल भी नहीं निकल रहे हैं। और क्योंकि आप अभी देख सकते हैं अभी मेरे हाथ पर बहुत अच्छे से बाल दिखाई भी दे रहे हैं। अभी मैं, क्योंकि मैं खुद भी चाहती हूँ कि ऐसा कोई ईजी तरीका मुझे मिल जाए, वैक्सिंग के दर्द से मुझे ना गुजरना पड़े, तो मैं एक बार और इसे ट्राई करूँगी। क्या पता सेकंड टाइम यूज़ करने से ये सक्सेसफुल हो जाए। अभी मैं सेकंड टाइम लगा रही हूँ, फिर 20 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। फ्रेंड्स, जब मैंने इसको देखा था और मैंने वीडियो में देखा भी था कि सच में बाल निकल रहे थे, एकदम हाथ साफ़ हो गया था, तो मैं भी बहुत एक्साइटेड थी और मुझे लगा बहुत ही अच्छी वीडियो है, तो मुझे शेयर करनी चाहिए आपके साथ। लेकिन सेकंड टाइम भी जब मैंने इसको अपने हाथ से निकाला तो मेरे नैपकिन पर एक भी बाल नहीं था, मेरे हाथ के पर वैसे के वैसे ही बाल थे। तो दो बार यूज़ करने के बाद भी मुझे शून्य रिज़ल्ट मिला। तो मुझे लगता है कि उनको जो इतना बड़ा चैनल है और उनको भर भर के व्यूज़ मिलते हैं, तो उनको बता देना चाहिए वीडियो के अंत में कि ये वीडियो सिर्फ मनोरंजन के लिए है, इसका सत्यता से कोई दूर दूर तक नाता नहीं है। तो कम से कम जो उनको देखने वाले, उनको पसंद करने वाले हैं, ये फालतू की एक्सपेरिमेंट से बच जाएंगे। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने वीडियो क्यों बनाई जब ये रिज़ल्ट ही नहीं देती, तो भाई मेरा काम ही ये है कि मैं आपको ये बताऊं कि कौन सी रेमेडी रिज़ल्ट देती है और कौन सी रेमेडी रिज़ल्ट नहीं देती है। अगर 89 के लोगों ने देखा है तो 60 के लोगों ने तो इसे अप्लाई भी किया होगा अपने हाथों पर। तो मैं उन सबको तो नहीं बचा सकती, लेकिन जो मुझे पसंद करते हैं, जो मुझसे जुड़े हैं, उनको तो ऐसी रेमेडीज़ से बचा ही सकती हूँ। तो आप भी अगर बचना चाहते हैं इस तरह की रेमेडीज़ से और जानना चाहते हैं कि कौन सी रेमेडी सच में असरदार है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगी और आपको लगता है कि मैं कुछ अच्छा कर रही हूँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, एक कमेंट भी ज़रूर छोड़ना।